कोटेडी थाना शेत्र के जाटों का नोहरा गाओं में गद दिनों डीजे पर गाना बजाने के दोरान उपजे विवाद में हुई मार्पिट के बाद एक वेक्ति की मोथ हो जाने के मामले में पुलिस ने दोर आरोपियों को गिरफतार करते हुए एक नाबालिक को डिटेंग किया है अब तक चार आरोपियों को हत्या के मामले में गिरफतार कर एक नाबालिक को डिटेंग किया है कोटेडी थाना प्रबारी खीवराज गुर्जर ने बताया कि गत दिनों थाना शेत्र के जाटों का नहोरा गाउ में एक शाधी समारों में डीचे पर गाना बजाने को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया आपस में हुई लड़ाई एवं मारपिट में नहोरा निवासी रामेश्वर लाल जाट की मोत हो गई पुलिस ने शवका पोस्माटम करवा कर परिजनों को सुपूर्थ किया वही मृतक के पूत्र की रिपोर्ट के आधार प्रमामला दर्ज कर जान शुरू की अनुसंदान में उंप्रकाश पिता शंभु माली, सुरेश पिता मांगिलाल माली, निवासी जोर का खेडा, ठाना विगोद को हत्या के आरोप में गिरफतार किया है वही एक नाबालिक को निरुद्द किया है इससे पहले कल रविवार को पुलिस ने सत्तु पिता चंद्रा माली, निवासी जोर का खेडा, ठाना विगोद्व, बंटी, उर्फ देव किशन, पिता जमुना राल जाट, निवासी जाटों का नहोरा को गिरफतार किया मामले में अनुसंदान जारी है